भारत के वाश्चियों के प्रती प्रेम क्या रहा है? एक सच्चाई बड़े दुख के साथ मैं इस सदन के सामने रखना चाहता हूँ ये पेड़ा वो नहीं समझ पाएंगे मैं दाव और तिसके चप्पे चप्पे पर घुमा हुआ वेक्ति होंगे और राजरीती में कुछ नहीं था तब भी मुने पैर वहां गिस्ता था है मेरा एक एमोशनल एटेजमेंट है उस छेतर के पती इनको अंदाज नहीं है मानिय अद्ग जी मैं तीन प्रसंग आपके सामने रखना चाहता हूँ सदन्ग सब्ड़े और बड़े दर्द के साथ कहना चाहता हूँ देशवासी भी सुन रहे हैं पहली गटना पांच मार्ट नाइंटीन सिक्स्टी सिक्स पांच मार्ट नाइंटीन सिक्स्टी सिक्स इस दिन कांग्रेस ने मिजोरम में आज सहाए नागरी को पर अपनी वायू सेना के माध्यम से हमला करवाया था और बाद गंबीर विवाद हुआ था कांग्रेस वाले जवाब दे क्या हो किसी दूसरे देश की वायू सेना थी क्या क्या मिजोरम के लोग मेरे देश के नागरी नहीं थे क्या क्या उनकी सुरच्छा ये भारत सरकार की दिम्मेबारी ठीक नहीं थी पांच मार्ट 1966 बाई उस सेना से हमला करवाया गया निर्दोस नागरी को पर हमला करवाया गया और माज़े देख जी आज भी मिजोरम में पांच मार्ट को आज भी पूरा मिजोरम शोक मनाता है उस दर्द को मिजोरम भूलनी पादा है कभी उन्होंने महब लगाने की कोशिश नहीं किये खाओं भरने का प्रयास तक नहीं किया है कभी उनको इसका दुख नहीं हुआ है और कॉंग्रेस ने इस सजकोद बेश के सामने छिपाया है दोस्तों ये सत्या देश से उन्होंने छिपाया है कि अपने ही देश में बायु सेना से हमला करवाना कौन था उस समय इंद्रा गांधी अकाल तक पर हमला हुआ है तो अजबी भी हमारी स्मृति में उनको मिजुरम में उसके पहले ही आदत लग गई थी और इसलिए अकाल तक पर हमला कर दे तक वो पहुचे थी मेरे ही देश में और यहां में उपनेद दे रहे हैं आदर नियद्ध जी नौर्स इसमें वहां के लोगों के बिस्वास की इनों ने हट्ट्या किये वो गाव किसे ने किसी समस्या के रूप में भर करके आदे उन्हीं के कार्णा में है आदर नियद्ध दी मैं दूसरी घटना के बड़न करना चाहता हूँ और वो घटना है 1962 1962 का वो खौपनाक रेडियो प्रसारान आज भी शूल की तरह दौसरी इसके लोगों को चूप रहा पंडित नेरू ने 1962 में जब बेश के उपर चाहिना का हमला चल रहा था देश के हर कौने में लोग अपनी रक्षा के लिए भारत से अपिक्षा करके बैटे थे उनको कोई मदज मिलेगी उनकी जान माल की रक्षा होगी देश बच जाएगा लोग अपने हाद दनों से लड़ाई लेंडे के लिए मादान में उतरे हुए थे ऐसी विकट गड़ी में दिल्ली के शासन पर बैटे हुए और उस समय पर एक मादर जो नेता हुआ करते थे पंडित महरून ने वेडियो पर क्या कहा था उन्होंने कहा था माई हाट गोज आउर दू पीफल अवासाव ये हाल करके रखता था उन्होंने वो परशारा आज भी असम के लोगों के लिए एक नस्तर की तरह चूपता रहता है और किस प्रकार थे उस समय है नहरू जीने उन्हें अपने भागे पर छोड़ जीने के लिए मजबूर करने जाता ये हमसे हिसाब मांग रहे है अधर ने अधर जी यहाँ चले गए लोहिया बादी ये उन्दुकों में भी सुनाना चाहता था जो लोग